आज मैं आप सभी के लिए Rajasthan Ki Famous रेसिपी लेकर के आई हूँ, जो कि फटाफट बनने के साथ साथ सुपर टेस्टी होता है। अगर आप सभी एक बार इसे खाएंगे ना तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल गर्म होते ही हींग का तड़का लगाएंगे। तेज़पत्ता, जीरा, काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी ये सब डालने के बाद प्याज डाल देंगे बारीक कटे हुए। यहाँ मैं दो बारीक कटे हुए प्याज डाली हूँ और इसको दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करना है जब तक प्याज ट्रांसलूसेंट ना हो जाए। और अब इसमें बारीक कटी हुई लहसुन डालेंगे। बारीक कटी हुई लहसुन दस से पंद्रह लेंगे। लहसुन का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है। लहसुन को तब तक भुनना है जब तक इसके रॉनेस का फ्लेवर ख़त्म ना हो जाए। और अब इसमें स्लाइस में कटे हुए अदरक डाल देंगे। अदरक से इसका टेस्ट और भी इनहेंस हो जाता है, तो प्लीज़ अदरक डालना ना भूलें। और ये देखिए कितने अच्छे से भुन गया है। तो अब इसमें दो से तीन टमाटर लेंगे और इसका फाइन पेस्ट बनाएंगे, वो इसमें डाल देंगे। टमाटर के पेस्ट डालने से इसकी ग्रेवी जो होती है ना थिकी होती है और खाने में भी मज़ा आता है। खाने में जो इसका टेस्ट आता है वो और भी इंक्रीज़ हो जाता है। तो इसको चलाते रहेंगे। तो इसके साथ ही साथ अब हल्दी, काश्मीरी चिली पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, गरम मसाला थोड़ा सा, बीच से स्लिट की हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अब इन सबको अच्छे से भुनेंगे मसालों को। ध्यान रहे गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अगर आप सभी को पसंद आती है तो लाइक, शेयर एंड subscribe करना ना भूलें। एंड साथ ही साथ प्रेस the bell icon, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। और ये देखिए मसाले अच्छी तरह से भून रहे हैं। तो अब इसको पाँच से दस मिनट के लिए कवर कर देते हैं। तब तक चलिए बाकी तैयारी कर लेते हैं। मैं यहाँ पर तीन सौ से चार सौ ग्राम बेबी अनियन ली हूँ, जिसको मैंने अच्छे से छिलका उतार लिया और अच्छे से वॉश किया है। वॉश करने के बाद इसको ऐसे बिल्कुल कट लगाना है। ध्यान रहे कट जो लगाएंगे ना तो प्याज अलग नहीं होना चाहिए, एक में ही ज्वाइंट होना चाहिए, बिल्कुल इस तरह से। सेम ऐसे ही सारे प्याज को कट कर लेंगे। ये देखिए कैसे मैं कट लगा रही हूँ। ऐसे कट लगाने हैं कि नीचे के पार्ट्स इसमें ज्वाइंट्स होने चाहिए। और ध्यान रहे कट लोअर पार्ट से ही लगाना है। ये देखिए इस तरह से सारे प्याज को कट कर लेंगे। ये सब्जी बनाने में जितनी आसान है ना, खाने में उतनी ही टेस्टी होती है। तो प्लीज़ एक बार आप सभी मेरे कहने पर ज़रूर से ट्राई करना। ये देखिए सबको बहुत ही पसंद आएगी सब्जी।
और ये देखिए सारे प्याज कट गए हैं। तो अब एक तरफ मसाले भी भुन गए होंगे शायद, ये देखिए चेक कर लेते हैं। ऑयल भी सेपरेट हो गया है, मसाले तो बिल्कुल अच्छी तरह से भुन गए हैं। तो दो से तीन मिनट इसको खुला भुनेंगे मसालों को, तो इसका टेस्ट और भी इनहेंस होगा।
और ये देखिए मसाले कितने अच्छे से भुन गए हैं, तेल भी सेपरेट हो गया है और ये चिपक भी नहीं रहे हैं। अभी गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और घर की जमी हुई दही मैंने यहाँ लिया है, उसको डाल देंगे। ध्यान रहे गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद ही दही डालेंगे और लगातार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, नहीं तो दही फटने लगती है। दही से इस सब्ज़ी का टेस्ट जो है ना इतना इन्हेंस होता है कि पूछो मत। और हल्का हल्का इसमें खट्टापन जो टेस्ट आता है ना, बहुत ही अच्छा लगता है। और मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और अब इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे। कटे हुए प्याज डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आज की सब्ज़ी ना हम सबकी फेवरेट होने वाली है पक्का, आप ये लिख करके ले लीजिए। अब इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। गर्म पानी से सब्ज़ी का टेम्परेचर मेंटेन होगा और सब्ज़ी भी जल्दी पक जाएगी। ग्रेवी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ध्यान रहे ये ठंडा होने के बाद ना जमने लगता है, तो इसलिए ग्रेवी थोड़ा अधिक लगाए। अब मैं यहाँ पर इसमें ढक्कन लगा दूँगी पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद इसे चेक कर लेंगे। और ये देखिए सब्ज़ी लग रहा है ना पक गई है पूरी तरह से, लेकिन मुझे यहाँ पे लग रहा है ग्रेवी ज़्यादा पतली लग रही है, तो मैं खुला इसको पकाऊंगी ताकि इसकी ग्रेवी जल जाए थोड़ी सी। और अब देखिए ये बिल्कुल तैयार है। ये देखिए लग रही है ना टेम्पटिंग कितनी। अब मैं इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल दूंगी और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। हरी धनिया से इसका टेस्ट और भी मतलब खाने में स्वाद आता है, पूछो मत। मैं तो बोल बोल के थक गई। एक बार बना करके अगर आप सभी देखेंगे ना तो आप सभी को भी पता चलेगा ये सब्ज़ी कितनी अच्छी लगती है। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं। आप इसे पूड़ी, पराठा, नान किसी के साथ भी खाएं, हर किसी के साथ इसका मतलब ज़बरदस्त का कॉम्बिनेशन है। है ना कमाल की रेसिपी। तो इस कमाल की रेसिपी को ट्राई तो करना बनता है ना। तो मेरे कहने पर आप सभी एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा इस रेसिपी को और मेरे साथ इसका फीडबैक ज़रूर से शेयर करना।
जब घर पर कोई भी सब्जी ना हो तो सब्जी बनाना कितना आसान है, देखा ना आप सभी ने, कितनी आसान सी रेसिपी है, फटाफट बन करके तैयार हो सकती है और सुबह में कोई भी मतलब भाग दौड़ नहीं रहेगी, फटाफट से बन करके तैयार होगी और हस्बैंड और बच्चे भी खुश हो जाएंगे और बच्चे तो तारीफ़ करते नहीं थकेंगे।
आई होप आज की वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।